हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन जितने भी वीडियोस है सभी वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जरूर उनको अच्छी तरीके से स्टडी कर लेना। अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करना। उसी के साथ साथ अगर आप चाहो तो फ्री Stock Market Classes इस दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट कर लेना। सेकंड चैनल का लिंक भी आप लोगों को ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो ये दोनों अलग चैनल है, दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। वीडियो के शुरुआत में ही मैं कुछ डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि वीडियो को प्रॉपरली देख लेना। बहुत सारे लोग मुझे पता है आगे पीछे करके देखते हैं एंड आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन उनके पास चली जाती है। जैसे कि देखा गया, मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ, बट येस, अगर आप मतलब थिंकिंग पैटर्न अगर डेवलप कर रहे हो तो मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों ने इन पर्टिकुलर STOCKS के साथ ज़्यादा मतलब जाने की कोशिश करनी चाहिए या फिर इनके बारे में ज़्यादा पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। देखिए, आप सभी लोगों को पता है दोस्तों कि हर सेक्टर की अगर हम लोग बात करें तो एक साइकिल रहती है। कभी ये जो सेक्टर है टॉप लेवल पे रहेगा, वो कभी नीचे भी आएगा, और जो नीचे है सेक्टर वो कभी ऊपर भी जाएगा। टाइम लगता है कभी-कभी ये साइकिल घूमने के लिए 1 साल, 1.5 साल, 2 साल, 3 साल भी लगता है, बट अल्टीमेटली पैसा तो हर किसी सेक्टर में अच्छे वाले STOCKS में तो बनता ही है। तो दोस्तों, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, हाल ही में ही मैंने एक वीडियो भी यहाँ पे बनाया था कि आप सभी लोगों को पता है फिलहाल का सबसे बड़ा अगर कोई प्रॉब्लम था तो वो था दोस्तों लॉकडाउन। एंड लॉकडाउन क्यों लगाया था तो आप सभी लोगों को, लॉकडाउन मतलब आप लोगों को पता है कोविड के चलते कोविड आया था, देन लॉकडाउन देखा था, 21 दिन का नेशन वाइड लॉकडाउन देखा था, देन अलग-अलग स्टेट्स में state wide lockdown, city wise lockdown, हर जगह पे देखा गया तो डिस्ट्रिक्ट वाइड लॉकडाउन देखने को मिला था। सो बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस थे। एंड इसके चलते जैसे मैंने आप लोगों को कहा था कि कोविड के चलते, लॉकडाउन के चलते हम लोग को कुछ पर्टिकुलर सेक्टर्स में, STOCKS में बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें देखने को मिली। मतलब ऐसे कुछ सेक्टर है जिनको कोविड का तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, ऐसे कुछ सेक्टर है जिनको तो कोविड आने से तो मतलब उनकी अर्निंग पाँच-पाँच गुना बढ़ गई, और कुछ ऐसे सेक्टर है जिस मतलब, मतलब उनके ऊपर हालत इतनी ख़राब आ गई कि अगर सपोर्ट नहीं मिला तो मतलब बिजनेस ही बंद करना पड़े, तो इतना हालत ख़राब हो गया, वो भी लीडर्स का। सो दोस्तों, अभी अल्टीमेटली अगर मैं बात करूँ तो आप सभी लोगों को पता है कोविड का खतरा अभी बहुत ही कम होते हुए देखने को मिल रहा है, वैक्सीनेशन बहुत ही अच्छी तरीके से होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। एंड आगे भी जो पोटेंशियल खतरा रहेगा कोविड से रिलेटेड, ये वेरिएंट वो वेरिएंट, कोई ना कोई न्यूज़ तो आती ही रहती है, बट अभी लोग इतना ज़्यादा यूज टू हो चुके हैं। आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे पहले कैसे डर लगता था एंड अभी अवेयरनेस भी है वैसे। तो ओवरऑल बताने का मकसद क्या है दोस्तों कि सबसे ज़्यादा पीटे हुए सेक्टर्स एंड उनसे जुड़े हुए जो STOCKS है उनके लिए अभी हम लोग कह सकते हैं कि अच्छा मौका बाजार में बन सकता है। देखिए, मैं इंडेक्स को देख के कभी इन्वेस्टमेंट मत करना, मैं इससे रिलेटेड वीडियो भी बना चुका हूँ। इंडेक्स अपना काम करता रहेगा, इंडेक्स 17 है, 15 हो जाएगा, 10 हो जाएगा, 25 हो जाएगा, 30 हो जाएगा, वापस 20 होगा, वो चलता रहेगा। हमें अच्छे STOCKS देखना है, अच्छे सेक्टर को सिलेक्ट करना है। हर सेक्टर में याद रखिए, ये लिख के लीजिए, रख लीजिए किधर, तो हर सेक्टर में अच्छे स्टॉक आपको जरूर मिलेंगे, वहाँ पे पैसा बनता है, हर सेक्टर से अच्छे स्टॉक में पैसा बनता है।
सो, यहाँ पे स्टॉक सिलेक्शन हम लोगों को अच्छा करना है। सो, थीम आपको समझ में आ गई कि जैसे मैंने आपको कहा था कि कोविड के चलते कुछ ऐसे सेक्टर्स एंड स्टॉक्स है जो कि पिटे हुए थे, वहाँ पे अभी हम लोग को शायद से पैसा डाइवर्ट होते हुए देखने को भी वहाँ पे मिल सकता है। हम लोग को जोर ज़बरदस्ती करके किसी भी स्टॉक्स में नहीं जाना है, बट एक लॉजिक मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे जरूर रखना चाहूँगा। अभी हाल ही में ही अगर मैं बात करूँ, शायद से कल या फिर परसों ही मैंने एक वीडियो बनाया था जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि एक ऐसी कंपनी जिसके पिछले सात क्वार्टर के नंबर्स माइनस में रहे, ये देखिए मैंने आप लोगों को दिखाया था, अभी बहुत सारे लोगों को याद भी आएगा। ये देखिए 800 करोड़ का लॉस, लगभग 2800 करोड़ का लॉस, 1100 करोड़ का लॉस आप देख सकते हो। Then next quarter fourth quarter में लॉस, पांचवें में लॉस, छठे में लॉस, सातवें में लॉस, एंड then finally जाके बहुत ही छोटा प्रॉफिट है, बट बताने का मकसद क्या है कि सात क्वार्टर में लगातार लॉस में रहने के बाद आठवीं बार कंपनी ने यहाँ पे प्रॉफिट दिखा दिया, इतने मतलब खराब सिचुएशन को देखने के बाद। एंड आज आप देख सकते हो कि वो कंपनी फिलहाल हम लोग को बहुत ही अच्छी खासी भागते हुए देखने को मिल रहे हैं, लगभग पौने दस परसेंट के आसपास, दस परसेंट ही पकड़ लेना, साढ़े दस परसेंट के भी आसपास ही गई थी। चलो अभी कितना है, साढ़े नौ परसेंट है, फाइन। सो इंटरग्लोब एविएशन आप सब लोग पता है, मैं इस कंपनी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जल्दबाजी मत करना, वरना आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन जाती है बहुत सारे लोगों के पास। सो इंडिगो की अगर मैं बात करूँ तो आप लोगों को पता है कि एविएशन वाली कंपनी की हालत क्या है। इनफैक्ट आज भी उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शन है। कल अगर कोविड से रिलेटेड कोई एक्स्ट्रा वेरिएंट वेरिएंट ऐसा वैसा कुछ आ गया, ओमिक्रॉन के बाद कोई और दूसरा कुछ आ गया, तो वापस इनके ऊपर रेस्ट्रिक्शन आ जाएगा, ये भी आपको यहाँ पे पता है। बट बताने का मकसद क्या है दोस्तों कि ये उनके सेक्टर की नंबर वन लीडर कंपनी है। एविएशन की बात करें वैसे हो है ही कौन, स्पाइस जेट का तो पता नहीं, तीन हफ्ते का टाइम मिला है, पैसा देंगे नहीं देंगे सेटलमेंट। जेट एयरवेज तो वैसे भी बंद ही है, अभी तक तो कुछ ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है। एंड बाकी के जितने भी एयरलाइंस है राइट, वो हम लोग को कोई लिस्टेड देखने को यहाँ पे नहीं मिले। किंगफिशर भी बंद हो गया। सो ये केवल एक ही ऐसी कंपनी जो बाजार में अवेलेबल है। एंड अगर आप इसका एक साल का चार्ट पैटर्न देखोगे तो आप देख सकते हैं सात क्वार्टर की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, इतने लॉस में था तब कंपनी में कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं हुई, तो अभी मतलब प्रॉफिट आ गया, तो अभी कंपनी में क्या मतलब वर्स्ट हो सकता है, ये भी एक चीज़ देखने को मिल रही है। देखिए अगर हम लोग बात करें लगातार यहाँ पे प्रेशर ही था, बट फिर भी कंपनी में कोई बड़ा मेजर क्रैश नहीं आया। सो आगे जाके और क्या लॉस हो सकता है। सो ये लॉजिक में इस कंपनी को खरीदने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, ये लॉजिक आप लोग दूसरे कंपनी में भी लगा सकते हो। ये तो एविएशन सेक्टर हो गया राइट, ये भी बहुत ही ज़्यादा दिक्कतों में था, आज भी है, बट थोड़ा बहुत अभी रिलैक्स हो रहा है, इसलिए सात क्वार्टर के बाद आठवीं बार कंपनी ने प्रॉफिट दिखाया लॉस के बाद। देन दोस्तों जैसे मैंने ये वीडियो को बनाया था, बहुत ही अच्छे खासे कमेंट्स भी आने लगे, सर तो फिर क्या हम लोग हमारा जो पुराने स्टॉक्स थे मल्टीप्लेक्स वाले, पीवीआर की बात करें, आइनॉक्स की बात करें, तो क्या वहाँ पे जाना चाहिए? तो देखिए आप चाहो तो जा सकते हो दोस्तों, मैं कोई आपको रिकमेंडेशन नहीं दे रहा, बट एक पॉइंट मैं जरूर कहना चाहूँगा, मल्टीप्लेक्स में आज भी बहुत जगह पे प्रॉब्लम हम लोग को देखने को मिल रही है। आज भी अलग अलग जगह पे रेस्ट्रिक्शंस देखने को मिलते हैं। आज भी आप लोगों को पता है ज़्यादातर करके जो मल्टीप्लेक्स है वो हम लोग को मॉल्स में देखने को मिलता है। एंड मॉल्स में आप लोगों को पता है कि डबल वैक्सीनेशन के सिवाय आपको एंट्री नहीं है, मतलब मैं लीगली बात करूँ तो, बाकी क्या होता है पता नहीं।
सो, यहाँ पे आज भी इनका बिजनेस हम लोग को उस लेवल पे देखने को नहीं मिल रहा है। एंड खास करके बात करो तो आपको पता है ओटीटी प्लेटफॉर्म देखने को मिला है, ऑनलाइन भी बहुत सारे मूवीज आते हैं, वेब सीरीज आती है, तो इनको ऑल्टरनेटिव बहुत अच्छा खासा टक्कर यहाँ पे मिल रहा है। सो, ये कोई कंपनियाँ खराब नहीं है, बट आपको पता है इनमें भी वही चीज़ हुई थी कि लॉकडाउन के चलते अभी बिजनेस ही नहीं चलेगा तो क्या कमाएंगे लोग। सो, यहाँ पे जो पूछा जा रहा था कि सर क्या मल्टीप्लेक्स में जाना चाहिए, तो मुझे ऐसा पर्सनली लगता है दोस्तों मल्टीप्लेक्सेस से अच्छा अगर कोई ऑल्टरनेटिव अगर आप ढूंढ रहे हो इस लॉजिक के चलते कि कोविड अभी कम हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि ये साल में तो कोविड चला ही जाएगा, कभी ना कभी तो चला ही जाता है, जैसे का स्पेनिश फ्लू भी आया था, मैंने एक वीडियो भी बनाया था, कभी तो उसका एक्सपायरी डेट रहेगा। सो मुझे ऐसा लगता है कि सबसे अच्छा अपॉर्चुनिटी वाला कोई सेक्टर रहेगा तो मुझे लगता है कि वो लाइफ इंश्योरेंस रहेगा। आप सभी लोग पता है लाइफ इंश्योरेंस बिजनेसेस की तो धज्जियाँ उड़ गई है, उसमें उनकी कोई गलती नहीं है, ये मतलब लाइफ है, ऐसा ही चलता है दोस्तों। कभी आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खासी न्यूज़ भी आएगी तो कभी ऐसे खराब सिचुएशन के साथ भी आपको डील करना पड़ता है। सो लाइफ इंश्योरेंस एक ऐसा बिजनेस है दोस्तों, आपको पता है बहुत सारे डेथ भी देखने को हम लोग को मिले, अलग-अलग डिजीज़ के कारण भी डेथ देखने को मिले। एंड लाइफ इंश्योरेंस आपको पता है एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉफिटेबल बिजनेस रहता है, ज़्यादा कर्जा लेने की ज़रूरत नहीं है, प्रीमियम के ऊपर प्रीमियम आप लोगों को मिलते रहते हैं। एंड अगर हम लोग बात करें क्लेम सेटलमेंट की, तो वहाँ पर भी देखा गया तो बहुत ही रिस्ट्रिक्शन के साथ क्लेम सेटलमेंट होता है। सो, इनके पास पैसा बहुत होता है, but just because of Covid and ये सारी चीज़ें देखने के बाद हम लोग कह सकते हैं कि लाइफ इंश्योरेंस वाली कंपनीज का बिजनेस इतना खास नहीं चला था। बट अभी ऐसा लगता है, जैसे मैंने आपको बोला था कि वर्स्ट तो अभी हो चुका है, अभी और कितना डेथ रहेगा। पहले आप लोगों ने देखा होगा कि डेथ के रेशोज कितने हायर लेवल पे रहते थे, वो अभी हम लोग को बहुत ही लोअर लेवल पे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो, इसीलिए पिटा हुआ सेक्टर लाइफ इंश्योरेंस, ये मुझे ऐसा लगता है कि सबसे प्रेफरेबल सेक्टर होना चाहिए यहाँ पे। एंड इसके चलते अगर आप और कोई स्टॉक्स देखना चाहते हो तो वहाँ पे आप एच डी एफ सी लाइफ को ज़रूर देख सकते हो। जिनके पास भी H D F C life है, बहुत कमेंट आते हैं sir H D F C life में हम लोग फंस गए। दोस्तों आप कोई फंसे नहीं हुए, अच्छी कंपनी है, बट अगर आप बिजनेस करते हो, बिजनेस मतलब कि अल्टीमेटली Stock Market भी बिजनेस ही हो, तो आपके सामने ऐसे बहुत सारे चैलेंजेस आएंगे। सो, अगर आपकी कंपनी अच्छी है तो नो डाउट आपको पैसा ज़रूर मिलेंगे एंड इसीलिए आपको होल्ड करना भी आना चाहिए। ये ऐसा बहुत बार होगा, फ्यूचर में भी ऐसे बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस कोई ना कोई चलते रहेगा, बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं होगा। अ-, आप थोड़ा सा अगर कोई जो पुराने आदमी रहेंगे Stock Market से जुड़े हुए, सिर्फ उनको पूछ के देख लेना कि आईटी सेक्टर के बीच में हालत क्या थी, इतनी वर्स्ट हालत चल रही थी आईटी सेक्टर की, आज देख लेना one of the best sector है वो। तो ये साइकिल चलती रहती है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ लाइफ इंश्योरेंस, इसमें भी कभी ना कभी तेज़ी आएगी एंड जब तेज़ी आएगी आपको बहुत अच्छे खासे रिटर्न्स मिलेंगे। सो, इसलिए हम लोगों ने इन्वेस्ट करा है ना, तो वहाँ पे चुपचाप शांत से बेटर है इनका। हाँ, अगर आपको लगता है कि कंपनी का बिजनेस खराब हो गया तो फिर एग्जिट कीजिए। सो, जैसे मैंने आपको सिखाया था कि इंटरनल वर्सेस एक्सटर्नल इशू आपको ट्रैक करना आना चाहिए। अभी लाइफ इंश्योरेंस के लिए तो इश्यूज डेफिनेटली थे, बट वो कोई एक कंपनी के लिए इश्यूज नहीं थे। अगर एच डी एफ सी लाइफ के लिए वो दिक्कतें वाली बातें थी तो नो डाउट वो एस बी आई लाइफ के लिए भी उतनी चैलेंजिंग सिचुएशन थी अभी की अगर मैं बात करूँ। एंड वैसे अगर हम लोग बात करें तो आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल लाइफ के लिए भी वो चैलेंजिंग बात थी। तो मतलब ये एक्सटर्नल इशू था। कोविड की अगर हम लोग बात करें, हर लाइफ इंश्योरेंस कंपनी हम लोग को इतना अच्छा करती हुई देखने को यहाँ पे नहीं मिली है। बट अभी जैसे जैसे कोविड की समस्या यहाँ पे खत्म होती जाएगी दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है कि इन कंपनीज के और अभी ज़रूर फोकस रखने की कोशिश यहाँ पे करेंगे।
इनमें अभी हम लोग को इनके नंबर्स में धीमे धीमे करके टाइम लगेगा, बट फ्यूचर में इनके नंबर्स अच्छे आते हुए देखने को हम लोग को यहाँ पे मिल सकते हैं। सो ये मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट मैं चाहता हूँ कि आप लोग इस चीज़ के तहत भी आप लोग विचार यहाँ पे कर सकते हो। एंड बहुत सारे लोगों के पास लाइफ इंश्योरेंस वाले स्टॉक से मुझे ऐसा लगता है कि आपको कोई परेशानी होनी नहीं चाहिए, आप लोगों ने ज़रूर यहाँ पे कंटिन्यू करना चाहिए। मैं अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, ये कभी ना कभी चीज़ें चलती रहती साइकिल की तरह। ऑटो सेक्टर 2018 के बाद मेरे पोर्टफोलियो में ऑटो के कितने सारे स्टॉक्स हैं, 2018 के बाद कोई रिटर्न्स ही नहीं थे, अभी जाके बहुत अच्छे रिटर्न्स मिल रहे हैं। तो ये साइकिल है दोस्तों, ये चलता रहेगा। सो इतना ही कहना चाहूँगा कि जो वर्स्ट था, मुझे ऐसा लगता है कि अभी लाइफ इंश्योरेंस के लिए अभी धीमे धीमे करके खत्म यहाँ पे हो जाएगा। सो HDFC life जो कि लगातार अच्छे नंबर्स यहाँ पे दिखाते रहते हैं, आप लोग देख सकते हो, अच्छे ही नंबर्स यहाँ पे आते रहते हैं। देन अगर हम लोग SBI life की भी बात करें तो ये भी अच्छे नंबर्स दिखाते रहते हैं। तो इन कंपनीज में ज़रूर अपॉर्चुनिटी है, बट इन्वेस्ट करके लॉन्ग टर्म के लिए आप लोगों ने यहाँ पे होल्ड करना आना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों HDFC life and SBI life ये दोनों निफ्टी 50 वाली कंपनीज है। सो कोविड के पहले ये सब कुछ एडजस्टमेंट हो चुका था, रीबैलेंसिंग हुई थी, बट बाद में हम लोग को थोड़ा बहुत कोविड के चलते इन कंपनीज का बिजनेस इतना कुछ खास होते हुए देखने को यहाँ पे नहीं मिला। सो फ्यूचर में अभी मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे अभी इन कंपनीज का टाइम ज़रूर यहाँ पे फ्यूचर में आ सकता है। एंड अगर आप चाहो तो ICICI को भी फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। सो ये कुछ कंपनियां आप चाहो तो और भी लाइफ इंश्योरेंस वाली कंपनीज है, उनके साथ भी जा सकते हो। बट ये जो लॉजिक हम लोग यहाँ पे लगा रहे थे कि एविएशन सेक्टर, जैसे मैंने आपको कहा था कि 7 बार खराब के बाद अभी प्रॉफिट हुआ है एंड तभी स्टॉक गिरा नहीं, तो अभी आप देख सकते हो कि इतनी बड़ी तेज़ी है। सो वहाँ पे अगर आप मल्टीप्लेक्स के अलावा अगर आप चाहो तो लाइफ इंश्योरेंस इन कंपनीज को देखना चाहोगे तो ज़रूर आप लोग इस लॉजिक के साथ आगे बढ़ सकते हो। प्लस दोस्तों नो डाउट आप लोग भी ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता देना कि और ऐसे कौन से सेक्टर है जो कि अभी कोविड तो धीमे धीमे करके खत्म होते हुए देखने को मिल रहा है, उस लेवल की सिचुएशन देखने को नहीं मिल रही, प्रेशर देखने को नहीं मिल रहा है कि जब कोविड के चलते बाजार क्रैश होता था या फिर गिरता था, वो सिचुएशन खत्म हो चुकी है, अभी बाकी दूसरे रीजंस हो सकते हैं। सो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता देना कि अभी और ऐसे कौन से सेक्टर आप लोगों को लगते हैं कि जो कोविड के चलते पिटे हुए थे एंड अभी कोविड खत्म होगा तो उनमें हम लोग को जान देख, आते हुए देखने को मिल सकती है, एंड ऐसे कौन से अच्छे स्टॉक आपको लगते हैं उस सेक्टर से रिलेटेड, तो बाकी लोगों को भी आपकी थिंकिंग यहाँ पे पता चल सकती है। ट्राई कर लीजिए, क्या फ़र्क पड़ता है यहाँ पे, राइट। सो कमेंट सेक्शन यहाँ पे ऑन है, जरूर आप इसके बारे में भी विचार कर सकते हो। सो आशा करता हूँ आपको लॉजिक पसंद आएगा, तो जरूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।